फार्मसी के अच्छे दिन ऐसे आएंगे मैं आपके साथ आज की वीडियो में बात करने वाला हो कुछ ऐसे पॉइंट्स के बारे में जो आपको note down करना बहुत ही important है specially मैं आपको बाताना चाहता हो दोस्तो कि कुछ दिनों से इंडिया और चायने के बीच में वार जैसी situation है लेकिन इंडिया अपना अलबग 80% डिपेंड करता है चायना जैसी कंट्री के लिए अपने API manufacturing के लिए मैं आपके साथ आज कुछ ऐसे पॉइंट्स के बार में बात करने वालो जो फार्मसी फिल्ड के लिए इंडिया में इंडिया और चाना के बीच में कुछ वार जैसे situation बनी हुई है एक चीज को हम monitor कर रहे हैं कि यहां पर दोनों भी साइड की forces आ रही है एक दूसरी के साथ लड़ रही है लेकिन आप सब लोग एक बात background में आपको मैंने बहुत सरी वीडियो में थोड़ा सा जिकर हर बार करते आया हूँ कि इंडिया अपने API manufacturing के लिए चाना की उपर बहुत ही ज़्यादा डिपेंड है अब देखो यार इंडिया ने अपने 59 apps जो थी चाना की specially उसको बैंड कर दिया क्या आपको लगता है कि इस न्यूटर के एक लॉट है कि अब यहां पर क्या होता है कि अगर एक चीज़ बैंड करता है तो दूसरी कंट्री दूसरी चीज़ बैंड करती है लिकिन इंडिया का pharmaceutical industry का सबसी important structure या फिर सबसी important चीज़ है वो चाइना बनाती है अगर ऐसी case में खुदाना खास्ता चाइना अगर एक्सपोर्ट करना बन कर दे या फिर इंडियन गवर्मेंट चाइना से एक्सपोर्ट करना बन कर दे तो ऐसी case में बहुत कुछ चीज़े बदर सकती है अब देख़ार एक ड्रक के लिए बहुत ज़दे किसी को होती है इंडियन इंकोनों में इसके साथ प्राइस भी थोड़ी सी रिजनेबल रखना इसलिए इंडिया में बहुत ज़दा लोग भी है दुनिया में इसलिए इस चीज़ के लिए जानी जाती है अब ऐसी केस में इंडिया में अगर API मैनेफेक्ट्रिंग के लिए कुछ प्रॉब्लिम आती है तो एक चीज़ हो सकती है दो तिन कंडिशन्स यहां पर एक कंडिशन ही होगी कि इंडिया किसी और कंट्री को ढूंड लेगी जो इंडिया को API इपोर्ट करेगा या फिर इंडिया को API अब यहां पर एक समझने वाली बात है common sense की तो इंडिया बहुत सारी कंट्री को आप देखोगे तो फार्मसुट्रिक इंडिया को अपना API दे सकती है यानि इतना बड़े लेवल का प्रॉडक्शन कौंस भी कंट्री नहीं करती है जितना चायना इंडिया के लिए करता था मशनरी तो चायना के पास मैंन पाउर एक सकते हैं जितने बी सारे लोग है वह बहुत जाद आए उतनी कौंट्रेटी में लोग किसी भी दूसरी कंट्री के पास नहीं है तो ऐसी केस में कोई और कंट्री नहीं होगी जो चायना जैसी API इंडिया को दे दूसरी बात चायना स अगर आप जादा रखोगे तो final जो medicine बनेगी उसका rate भी जादा होगा तो ऐसी केस मेडिसिन का final rate जादा होगा तो इंडियन pharmaceutical industry के जो चीज के लिए जानी जादी जो नीश है इंडियन pharmaceutical industry वह चली जाएगे इसलिए इंडिया अगर अपना API खुद बनाए यहीं इंडिया है ले सही होगा कि अगर यहां पर बनेगा तो नहीं उसके उपर import duties लगेगी नहीं इसके उपर बहुत बड़े-बड़े जरुवत पड़ेगी बहुत सारी लोग की जरुवत पड़ने के साथ लोग को jobs जादा मिलने लगेंगे क्योंकि API इंडिया में अगर API manufacturing होने लगे और इंडिया के पास लोग बहुत जादा ओर इसका फार्मर्स फिल्ड को जादा होगा क्योंकि life science वाली लोग की जरुवत इंडिस्टि में जादा लोग को पड़ेगी इसलिए अटमेटिकली जो सारे लोग जो बोलते थे पहले की job कम हो रहे है कम हो रहे है वो जौब धीरी धीरी बढ़ने लगेंगे और एक चीज़ आप जान लोगी चायने ऐसी कंट्री जिसके ऊपर कोन से भी कंट्री टरस नह करना अब यह बार में जो चीज़े होगी इस से एक चीज़ के साफ है अगर चायना और इंडिया के बीच एपिया मैनुफेक्टरिंग के लिए कुछ भी थोड़ा सा उपर निच हो जाए तो इंडिया की पक्ष्में अगर चीज़े जाती है तो इंडियन फार्मसुटिल इ यह बता है तो इंडिया थे जाने माद